नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी technoworld में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज के इस वीडियो हम देखने वाले हैं Laptops जो कि 2022 में AutoCAD के लिए काफ़ी अच्छे Laptops हो सकते हैं। तो दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग क्वेश्चंस हैं कि AutoCAD के लिए कौन से Laptops अच्छे हो सकते हैं। तो उसके लिए हमने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड किया था 2020 में, बट वो थोड़ा सा अभी आउटडेटेड वीडियो हो चुका है, तो इसीलिए हम एक अपडेटेड वीडियो लेके आ रहे हैं जहाँ पे उन Laptops के बारे में आज हम बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही अच्छे Laptops हो सकते हैं, स्पेशली AutoCAD के लिए, जहाँ पे आप टू डी मॉडलिंग या फिर थ्री डी मॉडलिंग वगैरह कर सकें। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात करें कि आपको AutoCAD के लिए क्या कॉन्फ़िगरेशन की ज़रूरत होती है, तो सबसे पहले एंड फोरमोस्ट थिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट है AutoCAD के लिए वो है सीपीयू। तो सीपीयू जो कि हमारा प्रोसेसर होता है, तो जो लीस्ट रिकमेंडेड जो सीपीयू मैं रिकमेंड करता हूँ AutoCAD के लिए आपके पास में होना चाहिए वो है कोर आई फाइव प्रोसेसर, या फिर उसकी जगह पे आप Ryzen 5 प्रोसेसर को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेसर्स हैं काफ़ी अच्छे प्रोसेसर्स होते हैं एंड जो AutoCAD होता है वो सीपीयू इंटेंसिव प्रोग्राम है, तो इसीलिए यहाँ पे सीपीयू ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब भी हम AutoCAD के लिए कोई लैपटॉप को चूज़ करते हैं। तो इसीलिए जब भी आप एक लैपटॉप चूज़ करें तो कोर आई फाइव प्रोसेसर या फिर Ryzen 5 का प्रोसेसर आप देखिए एटलीस्ट वहाँ पर होना चाहिए। अब कुछ लोगों का क्वेरी ये भी है कि क्या हम कोर आई थ्री प्रोसेसर को यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं AutoCAD के लिए। तो देखिए कोर आई थ्री प्रोसेसर वाला लैपटॉप भी आप यूज़ कर सकते हैं AutoCAD के लिए अगर आप टू डी मॉडलिंग कर रहे हैं तो, या फिर अगर आप उसके ऊपर मतलब कुछ कर रहे हैं, टू डी मॉडलिंग के ऊपर कुछ कर रहे हैं, या फिर इंटेंसिव आप मॉडलिंग कर रहे हैं, देन आप कोर आई थ्री यूज़ नहीं कर सकते हैं। कोर आई थ्री बिगिनर्स के लिए एंड जो लोग सीख रहे हैं या फिर जिनका सिंपलिस्टिक काम है, मतलब कि बहुत ही सिंपल काम कर रहे हैं AutoCAD में, तो उनके लिए अच्छा हो सकता है। अदरवाइज कोर आई फाइव या फिर Ryzen 5 processor will be a better option for you. Next दोस्तों, जो नेक्स्ट थिंग इंपॉर्टेंट होती है जब भी आप AutoCAD के लिए कोई भी लैपटॉप परचेस करते हैं वो है रैम। तो आपके पास में जो मिनिमम अमाउंट ऑफ रैम होना चाहिए वो एट जी बी ऑफ रैम होना चाहिए। देन टू हम आपको रिकमेंड करते हैं सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम के साथ में अगर आप जाएंगे तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो इसीलिए आपको at least to at least eight G B of RAM select करना चाहिए। एट जी बी से नीचे आप बिल्कुल मत जाइए, बिकॉज वहाँ पर देन आपको प्रॉब्लम्स आ सकते हैं मॉडलिंग करने में। टू डी या थ्री डी मॉडलिंग कुछ भी आप करिए, मतलब थ्री डी तो होगा ही नहीं, बट टू डी मॉडलिंग करने में भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, फाइल्स ओपन करने में भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। इसीलिए हम रिकमेंड करते हैं कि eight G B of RAM is the minimum, and अगर आप सिक्सटीन जी बी के साथ में जा सकते हैं then that will be the best option for you. उसके बाद में दोस्तों जो नेक्स्ट थिंग इंपॉर्टेंट होता है वो है जीपीयू। अब जीपीयू यहाँ पे बहुत सारे लोगों को डाउट है कि क्या ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत होती है कि नहीं होती है। तो दोस्तों देखिए AutoCAD में अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूँ तो अगर आप टू डी मॉडलिंग करते हैं, मतलब कि टू डी अगर आप सिर्फ मॉडल्स क्रिएट करते हैं AutoCAD के अंदर, तो देन वहाँ पे एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड अगर आपके लैपटॉप में है देन वहाँ पे भी आपका काम चल सकता है। बट अगर आप थ्री डी मॉडलिंग वगैरह करते हैं, थोड़ा सा इंटेंसिव वर्क फ्लो है आपका AutoCAD के अंदर, देन वहाँ पे मैं रिकमेंड करता हूँ कि आपके पास में एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए, बिकॉज वो हेल्प करता है रेंडरिंग करने में, जो विजुअल्स होते हैं, जो इमेजेस होते हैं उसको रेंडर करने में आपको हेल्प करता है एंड थोड़ा सा फास्टर परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो उसलिए हम रिकमेंड करते हैं कि आपके पास में लैपटॉप में डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए अगर आप थ्री डी मॉडलिंग वगैरह स्पेसिफिकली कर रहे हैं। अदरवाइज अगर आप टू डी मॉडलिंग सिर्फ कर रहे हैं देन आपको ज़रूरत नहीं है ज़्यादा आपका काम इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स से भी काम चल सकता है। तो दोस्तों देखिए, ये हो गया कॉन्फ़िगरेशन की बात। अब चलिए बात करते हैं लैपटॉप्स के बारे में, कौन सा लैपटॉप्स 2022 में आपको रिकमेंड करूँगा जो कि बजट प्राइस में आपको मिल जाए। तो देखिए हमने यहाँ पे ज़्यादा महंगा बजट नहीं सेलेक्ट किया, around sixty to seventy thousand rupees का बजट है अगर आपका, तो वहाँ पे काफ़ी सारे लैपटॉप्स हैं जो कि अवेलेबल है, हमको सेलेक्ट कर सकते हैं। And one of the finest laptop जो कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा, जो वन ऑफ द सबसे बेस्ट लैपटॉप हो सकता है in consideration to two D modelling and साथ में थ्री डी मॉडलिंग के लिए भी, वो है लेनोवो का IdeaPad Gaming 3 लैपटॉप, जो कि Intel Core i5 ten generation of processor के साथ में आता है। तो यहाँ पे फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग आपको जो सी पी यू मिल रहा है काफ़ी अच्छा मिला, कोर आई फाइव प्रोसेसर मिला जो कि टेन जनरेशन का प्रोसेसर है। तो देखिए अभी ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर आ चुके हैं, लेकिन देन तो ये प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा अभी के टाइम में भी आप इसको बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। साथ में आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। तो यहाँ पे जो आपको डिस्प्ले मिला वो भी काफ़ी अच्छा मिला, 15.6 इंच का डिस्प्ले, I P S display, मतलब विविंग एंगल्स भी अच्छे होंगे यहाँ पे। एंड साथ में एट जी बी ऑफ रैम है, five hundred twelve G B का एस एस डी है, मतलब कि स्टोरेज भी जो है वो भी सफिशिएंट है एंड रैम भी सफिशिएंट दिया गया, मतलब कि जो मिनिमम रिक्वायरमेंट थी हमारी वो यहाँ पे फुलफिल हो रही है। उसी के साथ में यहाँ पे जो आपको नेक्स्ट थिंग मिलता है वो है G T X sixteen fifty four G B का ग्राफिक्स कार्ड, जो कि एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड है एंड जो आपके सभी के सभी वर्क फ्लोज को ईजिली हैंडल आउट कर सकता है। तो इसलिए ये लैपटॉप जो fifty three thousand nine ninety rupees के प्राइसिंग में फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में आपको अमेजॉन पे करेंटली मिलता है, ये वन ऑफ द सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आप AutoCAD के लिए एक लैपटॉप परचेस करना चाहते हैं। हालांकि जो लैपटॉप थोड़ा सा हैवियर साइड में है, टू पॉइंट टू के जी इसका वेट है, बट देन टू अगर आपको स्पेसिफिकली हाई परफॉर्मेंस लैपटॉप की ज़रूरत है AutoCAD के लिए तो one of the very good laptops है and one of the best laptops मैं कह सकता हूँ 2022 में जो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसीलिए मेरा रिकमेंडेशन होगा अगर आपको परचेज करना है एक ऐसा लैपटॉप जो कि AutoCAD के लिए बेस्ट लैपटॉप हो सकता है तो आप इस लैपटॉप के साथ में जा सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साथ में कुछ और भी लैपटॉप हैं जिसको मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा। तो नेक्स्ट लैपटॉप जो है जिसको मैं शेयर करना चाहूँगा वो है Acer Aspire 7 लैपटॉप। तो दोस्तों ये जो लैपटॉप है ये ten generation of Intel Core i five processor साथ में वंस अगेन आता है। यहाँ पे भी आपको 15.6 इंच का डिस्प्ले मिलता है जो कि full H D I P S display. यहाँ पे जो आपको रिफ्रेश रेट मिलता है वो सिक्सटी हर्ट्स का ही है। साथ में eight G B of RAM, five hundred twelve G B of S S D मिलता है, विंडोज़ इलेवन प्री इंस्टॉल मिल जाता है, four G B of graphics card इसके अंदर भी आपको मिलता है जो कि जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक्स कार्ड है। तो दोस्तों सेम कॉन्फ़िगरेशन है बट यहाँ प्राइसिंग जो है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ है। एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में भी अगर मैं बात करूँ तो लेनोवो का बिल्ड क्वालिटी बेटर है as compare to Acer Aspire 7। तो इसीलिए मैं रेकमेंड करूँगा कि अगर आपको लैपटॉप चूज़ करना है इन दोनों में से तो Lenovo IdeaPad का जो लैपटॉप है वो बेटर लैपटॉप आपके लिए हो सकता है। अब दोस्तों इसके अलावा कुछ और भी लैपटॉप्स हैं जो कि स्लिम लैपटॉप्स हैं, जो कि थोड़े से लाइट वेट लैपटॉप्स हैं, ईजी टू कैरी लैपटॉप्स हैं, उनके बारे में चलिए बात कर लेते हैं। एंड अगर आपको ज़्यादा थ्री डी वर्क वगैरह नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ टू डी मॉडलिंग करनी है तो उसके लिए भी आपको लैपटॉप बता देते हैं।
तो सबसे पहला जो लैपटॉप है एच पी का 14S लैपटॉप, जो कि AMD Ryzen 7 processor के साथ में आता है। 5700U processor आपको मिलता है इसके अंदर, जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, तो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हो सकती है इसके अंदर। एट जी बी ऑफ रैम है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का एस एस डी है and Windows 10 Microsoft Office भी इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों 14 इंच का लैपटॉप है, इसके अंदर कोई भी ग्राफिक्स कार्ड आपको नहीं मिलता, लेकिन फिर भी आप AutoCAD को इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं एंड अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जो यहाँ पे परफॉर्मेंस होगा अच्छा होगा टू डी मॉडलिंग के लिए स्पेसिफिकली। थ्री डी मॉडलिंग आप कर सकते हैं, बट यहाँ पे परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं होगा जितना कि लेनोवो के IdeaPad Gaming 3 लैपटॉप में आपको मिल सकता है। एंड प्राइसिंग वाइज भी देखें तो ये थोड़ा सा महंगा है, एक हज़ार रुपये। ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लैपटॉप है। लेनोवो का IdeaPad Gaming 3 जो लैपटॉप है वो फिफ्टी फोर थाउजेंड में ही आता है। तो यहाँ पे जो एडवांटेज है वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ का है कि आपको यहाँ पे लाइट वेट लैपटॉप मिल रहा है और सीपीयू जो है वो थोड़ा सा बेटर है। सीपीयू बेटर इन इस वे से है कि यहाँ पे एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको मिल रहा है, वहाँ पे क्वाड कोर मिल रहा था, तो सीपीयू उस वे से यहाँ पे थोड़ा सा बेटर आपको मिल जाता है। डिस्प्ले भी यहाँ पे अच्छा आपको मिल रहा है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है Acer Aspire 5, जो कि सेम कॉन्फ़िगरेशन साथ में आता है। Ryzen 7 5700U processor है। यहाँ पे भी आपको जो डिस्प्ले मिला है वो 15.6 इंच का डिस्प्ले मिला, मतलब बड़ा डिस्प्ले आपको मिलता है। बाकी कॉन्फ़िगरेशन एक्जैक्टली सेम है, eight G B of RAM, five hundred twelve G B of S S D, backlit keyboard, Windows 10, Microsoft Office पर इंस्टॉल मिलता है। सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइसिंग है, तो थोड़ा सा महंगा है ये लैपटॉप, बट देन टू अगर आपको चूज़ ही करना है सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ में, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि उतना पैसा देने से अच्छा फिर किसी और जगह भी जा सकते हैं। बट देन टू ये laptop one of the preferable laptops है। अगर आपको एसर के साथ में जाना है इन केस, तो आप इस लैपटॉप को भी चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट Asus का लैपटॉप जो कि VivoBook 15 लैपटॉप है, तो यहाँ पे आपको 15.6 इंच का डिस्प्ले मिलता है, जो कि कोर आई सेवन प्रोसेसर के साथ में आता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो लैपटॉप है कोर आई सेवन प्रोसेसर आपको मिल रहा है, जो कि हेक्सा कोर प्रोसेसर है, साथ में फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का एस एस डी है एंड सिक्सटीन जी बी का रैम है। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस इस लैपटॉप में भी काफ़ी अच्छा हो सकता है, बट यहाँ पे भी आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड नहीं मिलता है। इसका प्राइसिंग है फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़। नेक्स्ट जो लैपटॉप है लेनोवो का IdeaPad Slim 5 लैपटॉप है, जहाँ पे आपको सेम कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है, Ryzen 7 प्रोसेसर है and eight G B of RAM, five hundred twelve G B of S S D, Windows 10, Microsoft Office and backlit keyboard यहाँ भी आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट रीडर के साथ में। सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइसिंग है, तो इस लैपटॉप के साथ भी आप जा सकते हैं, बट प्राइस पॉइंट थोड़ा ज़्यादा है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो लीजन सीरीज़ भी एक बार एक बार चेकआउट कर सकते हो, बिकॉज वो भी सेम प्राइस के आसपास में आ जाता है एंड वहाँ पे आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड भी मिलता है। तो दोस्तों मैं इन लैपटॉप्स को आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज ये जो लैपटॉप्स हैं करेंटली यहाँ पे ये जो लैपटॉप्स हैं ये लाइट वेट लैपटॉप्स हैं। ये उन लोगों के लिए जो कि एक लाइट वेट लैपटॉप के साथ में जाना चाहते हैं, उनके लिए नहीं जो कि एक हाई परफॉर्मेंस लैपटॉप साथ में जाना चाहते हैं। तो इसीलिए मैं इन लैपटॉप्स को भी यहाँ पे एक बार बता दे रहा हूँ आप लोगों को। एंड साथ में एक और ऑप्शन हमारे पास में जो कि स्लिम 5 प्रो लैपटॉप है लेनोवो का, वहाँ पे भी आपको Ryzen 7 5800U processor मिला जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। डिस्प्ले इस लैपटॉप का जो है वो 2.2 के रेजोल्यूशन का, मतलब क्वाड एच डी डिस्प्ले है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे डिस्प्ले आपको मिलता है, hundred percent S R G B colour gamut के साथ में।
सिक्सटीन जी बी का रैम है, five hundred twelve G B of S S D है। तो दोस्तों one of the very good performance आपको ये लैपटॉप सर्व कर सकता है। थ्री ईयर्स की वारंटी भी आपको मिलती है इस लैपटॉप में एंड सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइसिंग है। एंड नेक्स्ट वन लैपटॉप जो है जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है HP Pavilion 14 Ryzen 7 5700U के साथ में आता है, sixteen G B of RAM, five hundred twelve G B of S S D and इस लैपटॉप में आपको टू जी बी का ग्राफिक्स कार्ड भी मिलता है जो कि एनवीडिया का M X four fifty graphics card है। ये उतना पावरफुल नहीं है जितना कि जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी हमने देखा था गेमिंग थ्री लैपटॉप में, तो ये उतना पावरफुल जी पी यू नहीं है। लेकिन अगर आपको एक स्लिम लैपटॉप चाहिए, एक लाइट वेट लैपटॉप चाहिए जहाँ पे आपको साथ में एक ग्राफिक्स कार्ड मिल जाए, तो आप इस लैपटॉप को सिलेक्ट कर सकते हैं। साथ में ये लैपटॉप जो है यहाँ इसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड भी मिल जाता है एंड मेटल डिज़ाइन मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा ये लैपटॉप है सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ में। तो अगर आपको चूज़ करना है तो आप इस लैपटॉप को भी चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे ओवर इन ऑल सभी रिकमेंडेशंस। एंड अगर आपको इसमें से कोई भी लैपटॉप परचेज़ करना है, इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। एंड इन केस कोई और लैपटॉप है जो कि आप परचेज़ करना चाहते हैं एंड कंफ्यूज हैं कि क्या AutoCAD के लिए लैपटॉप अच्छा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं, तो हम उसका रिप्लाई आपको ज़रूर देंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, और मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।